पहला सवाल है ओरत को संतुष्ट करने के लिए कौन सी पोजिशन अच्छी होती है इसका राइट आंसर हो जाएगा डोगी पोजिशन अगला सवाल है हमारा ओरतों को किस पोजिशन में करवाना अच्छा लगता है और इसका राइट आंसर हो जाएगा सेक्च नैन पोजिशन में अगला सवाल किस परकार के ओरते बिना कंडों के करवाना पसंद करती है और इसका right answer हो जाएगा हमारा चाधी सुधा ओरते अगला सवाल किस परकार की महिलाओं के निपल अधीक काले होते हैं जो ज्यादा चुस्वती हैं अगला सवाल कम उमर में संभोग करने से लड़की का कौन संग भढ़ जाता है और इसका right answer जाएगा हमारा उसका पिछवड़ा और इसका इस्तन बढ़ जाता है ओरत की नार्मल योनिकी सैज कितने होती है लगबग चार इंच तक होती है इसका right answer अगला सवाल है ओरत संभोग करते समय पूर्शू से क्या चाहती है क्या चाहती है दोस्तों टाइट लिंक से पूरी तरह संतुष्ट होना कम उम्मर की लड़कियों का योनिक का सवाथ कैसा होता है इसका right answer खटा मिटा होता है अगला सवाल है संभोग के दोरान किस करना क्यों जरूर होता है पूरी संतुष्ट और मुजा लेने के लिए अगला सवाल किस दिन महिलाओं के साथ सम्मद बनना नहीं बनाना चाहिए यह हो जाएगा मंगलवार के दिन नहीं बनाना चाहिए अगला सवाल है क्या हस्त मेतल बिलकुल भी नहीं करना चाहिए जी दोस्तों इसका राइट आंसर करना चाहिए हथते में क्यों नहीं क्या दो बाए अगला सवाल सम्मद बनाने के लिए सबसे सही और उचित्स में क्या होता है सुबद चार से छे बज़े के बीच में अगला सवाल ऐसा कौन समंदिर है जहाँ पर लोग लिंग क्या आगे माथा टेकते हैं और इसका राइट आंसर लिंग राजबंदिर के आगे किस उमर की लड़के दिनवर काम करने पर भी थकती नहीं 25 साल के उमर के लग क्या है थकती नहीं है अगला सवाल हमारा रावण कि लंका में सिता जी कि स्पेड के नीचे बंदी थी सिंसपा स्पेड के नीचे बंदी हुई थी हर रात पति अपने बीबी को क्याल खिलाते हैं जिससे उनके जोस दुखना बढ़ जाता है मैन फोर्स खिलाते हैं